Hello everybody, I am Neeta Sharma from Medro Computers. आइए आज की वीडियो में हम सीखते हैं फंक्शन। फंक्शन क्या होता है और कैसे बनाया जाता है, इसको एग्जाम्पल के साथ हम सीखते हैं ताकि हम तुरंत समझ सकें कि फंक्शन क्यों बनाते हैं और इसका सिंटैक्स क्या है और कैसे कैसे इसको कॉल किया जाता है, इससे रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट जानकारी। तो चलिए हम वीबी को लोड करते हैं सबसे पहले। हाँ, तो ये हम वीबी को लोड कर रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि वीबी जहाँ भी हमारी रखी हुई है वहाँ पे हम क्लिक करके और वीबी को लोड करेंगे। विजुअल 6.0 पे काम कर रहे हैं हम। देखिए ये हमारी आईडीई खुल के आ चुकी है। ये आईडीई है हमारी इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, क्योंकि बहुत सारे पार्ट्स हैं यहाँ पे और इसके द्वारा हम एक बहुत टिपिकल एप्लीकेशन बना सकते हैं, इसीलिए इसको आईडीई बोलते हैं। एक ऐसा एनवायरनमेंट जिसमें बहुत सारे पार्ट्स द्वारा हम एक टिपिकल चीज़ को बना सकें। तो चलिए हम देख रहे हैं फंक्शन। फंक्शन क्या होता है और क्यों बनाया जाता है, तो हम इसको इस एग्जाम्पल के साथ ही सीखेंगे। तो आइए हम यहाँ पे एक बटन बना लेते हैं। सबसे पहले हम एक कमांड बटन ले लेते हैं और इस पे हम डबल क्लिक करते हैं। हम चाहें तो प्रॉपर्टीज़ वगैरह सेट कर सकते हैं, लेकिन अभी हम केवल एक ही कमांड बटन पे काम कर रहे हैं, इसलिए हमें ज़रूरत नहीं है प्रॉपर्टीज़ की। और अब हमें चलना है इसके जनरल डिक्लेरेशन पार्ट में। तो जनरल डिक्लेरेशन पार्ट में हम किस प्रकार से जाएंगे, देखिए यहाँ से क्लिक करेंगे, ये हमारा जनरल एरिया है। यहाँ पे हम फंक्शन को डिफाइन करेंगे, डिक्लेयर करेंगे, डिफाइन करेंगे, यानी बनाएंगे हम यहाँ पे, और जो हमने कमांड वन लिया है उस पर हम उसको प्राप्त करेंगे। तो देखिए कैसे करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखते हैं, सबसे पहले हम एक छोटा सा फंक्शन बना के देखते हैं। हम फंक्शन बना रहे हैं दो नंबर को सम करने का, ठीक है। तो यहाँ पे हमें लिखना है, सबसे पहले फंक्शन बनाने के लिए हम लिखेंगे फंक्शन, लिखिए फंक्शन, और फंक्शन को हम नाम देंगे क्योंकि हम ऐड के लिए बना रहे हैं, तो ऐड या सम जो भी हम देना चाहें तो ऐड दे दें हम यहाँ पे फंक्शन को नाम ऐड। और ब्रैकेट में हमें, चूँकि हम दो नंबर का बना रहे हैं, ऐड, और ब्रैकेट में हम दो वेरिएबल लेना चाह रहे हैं, इसलिए हम दो वेरिएबल को यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे। ये ये लाइन हमारी फंक्शन डिक्लेरेशन कहलाती है। लिखिए यहाँ पे A as integer comma comma, दो वेरिएबल हम ले रहे हैं इसलिए बी एज इंटीजर, डबल क्लिक करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और फिर अब हमसे, हमें इससे जो एक्शन कराना है वो एक्शन यहाँ पर लिखेंगे। एंटर करेंगे हम। हाँ, ये गलती से ब्रैकेट दो बार लगा दिया है। आप देखें एक बार ब्रैकेट शुरू किया था तो एक ही बार बंद करेंगे। वीबी में इतना मज़ेदार सिस्टम है कि ये एरर को हाथों हाथ बता देता है हमें। ऑटो टेक्स्ट का सिस्टम होता है। अब हमें जो फंक्शन की प्रक्रिया करनी है हमें केवल वो लिखना है। देखिए नीचे अपने आप एंड फंक्शन लिखा हुआ आ गया है। फंक्शन एंड फंक्शन के अंदर की तरफ हम फंक्शन का प्रोसीजर यानी प्रक्रिया लिखते हैं कि हमें क्या करना है। तो हमें चूँकि ऐड करवाना है तो हम ए और बी को ऐड करवाना चाह रहे हैं तो हम यहाँ पे इसके लिए प्रोसीजर लिखेंगे। सबसे पहले हमें वैल्यू डालनी होगी, नंबर वन और नंबर टू के अंदर हमें वैल्यू डालनी होगी, जो भी हमें वैल्यू लेनी है। तो हम ले लेते हैं ए बराबर और बी बराबर। हम यहाँ पे स्टैटिक इनिशियलाइजेशन कर रहे हैं और चाहें तो हम डायनेमिक भी कर सकते हैं। तो ए बराबर, हम एक बार ए बराबर सिंपल प्रोग्राम बना रहे हैं इसलिए ए बराबर करके देख लेते हैं। सॉरी, हम पहले फंक्शन की प्रक्रिया लिखेंगे, यहाँ पे प्रोसेस लिखेंगे। तो हम लिखेंगे ऐड बराबर ए डबल डी ऐड, हमने फंक्शन को नाम दिया है, देखिए ए डबल डी ऐड बराबर, और हम इसके बाद जो भी हमें क्रिया करवानी है यानी हमें ए प्लस बी करवाना है इसलिए हम यहाँ पे लिख देंगे ए प्लस बी। अब चूंकि हम फंक्शन बना रहे हैं तो अब ऐसा तो नहीं है कि हमारी वैल्यू हमेशा फिक्स ही रहे, तो हम यहाँ पे अगर वैल्यू फिक्स कर देंगे तो फिर तो प्रॉब्लम ये हो जाएगी कि हमारी वैल्यू हमेशा फिक्स रहेगी। तो हम नहीं चाहते वैल्यू फिक्स हो, हम चाहते हैं हमेशा वैल्यू तो हम डालें, हमसे कंप्यूटर पूछे और हम वैल्यू डालें और फिर वो प्रिंट करे। तो उसके लिए हम चाहें तो हम यहीं पर दो नंबर लिख सकते हैं, मतलब एक, एक फंक्शन लिख सकते हैं जिससे कि हम वैल्यू पूछवा लें उससे, या फिर हम जहाँ पे कॉल कर रहे हैं वहाँ पे भी हम वैल्यू डाल सकते हैं। तो अभी हम सिंपल कर रहे हैं स्टैटिक इनिशियलाइजेशन के साथ, असाइनमेंट ऑपरेटर के साथ, इसलिए अभी अपन ऐसे ही करते हैं इसको। तो अब हम चलेंगे कमांड वन पे क्लिक करेंगे और उसके अंदर आएंगे, हम कमांड वन के अंदर पहुँचेंगे हम, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब हम कमांड वन पे क्लिक करें तो हमारा ये दो नंबर को सम करे। तो देखिए अब चूंकि यहाँ पे हमने ए और बी ऊपर डिक्लेयर किए हैं, वो फंक्शन के वेरिएबल थे और फंक्शन के वेरिएबल वेरिएबल नहीं कहला के आर्ग्यूमेंट्स कहलाते हैं। फंक्शन में जब हम वेरिएबल लेते हैं, जैसे ए और बी लिए हमने, ये आर्ग्यूमेंट्स कहलाते हैं।
और जो फंक्शन, जैसे आप, आ, मैं आपको बताऊं, दो तरीके के फंक्शन होते हैं, एक होते हैं यूज़र डिफाइंड और एक होते हैं बिल्ट इन। यूज़र डिफाइंड जो हम बना रहे हैं, बिल्ट इन जो बने बनाए हैं, जैसे अभी आप प्रिंट देख रहे हो, आप प्रिंट करा रहे हो, ये बना बनाया फंक्शन है, इनपुट बॉक्स फंक्शन है, ये सब बने बनाए फंक्शन है। तो होता क्या है कि जब फंक्शन बनाया जाता है तो आपको थोड़ी पता होता है कि फंक्शन में क्या नाम दिया गया है, वेरिएबल्स कौन-कौन से लिए गए हैं, इसलिए वहाँ के वेरिएबल हमें दिखाई नहीं देते और हम तो अपनी मर्जी से कोई भी नया वेरिएबल हमारे प्रोग्राम में ले लेते हैं। तो इसलिए जो फंक्शन जब हम डिफाइन करते हैं, डिक्लेयर कर रहे हैं, जहाँ पे फंक्शन बना रहे हैं, फंक्शन एंड फंक्शन के बीच में, वहाँ पे हमने जो वेरिएबल लिए हैं यानी जो आर्ग्यूमेंट्स लिए हैं, वो आर्ग्यूमेंट्स हमारे फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? फॉर्मल, यानी फॉर्मेलिटी वाले। एक कॉपी बन गई है कंप्यूटर की मेमोरी में, हमारी वीबी की मेमोरी में, लेकिन अब हम उसको हम जब कॉल करेंगे तब हम कुछ भी नाम दे सकते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे दूसरे नाम से वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं। आइए देखते हैं कैसे हम लिखें। यहाँ पे हम ऐसा करते हैं, एक्स वाई दे देते हैं, डिम एक्स वाई जेड दे देते हैं हम, dim x comma y comma z as integer, और यहाँ पे हम एक्स वाई को वैल्यू दे देते हैं स्टैटिक इनिशियलाइजेशन के साथ। ये हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर है, यहाँ आपको ध्यान रखना है। तो कोई भी वैल्यू दे दें, हम दो नंबर सम कराने हैं, y बराबर टेन, एनीथिंग हम कुछ भी दे सकते हैं। और अब हम इसको प्रिंट करवा लेते हैं। तो प्रिंट कराने के लिए अब हमें इस तरीके से प्रिंट कैसे प्रिंट करना है आपको यहाँ पे देखना है। तो देखिए हम प्रिंट करेंगे, पहले हम इसको स्टोर कर लेते हैं, z बराबर एक, सॉरी हमें z में स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने फंक्शन में a प्लस बी करा रखा है। अगर हम दोबारा यहाँ पे a प्लस बी कराएं तो फिर मतलब ही क्या हुआ, हम इसी तरीके से बड़े सारे स्टेटमेंट्स को भी अपन ऊपर बना सकते थे, इसलिए हमें इस तरह से नहीं करना है। अब हमें करना है प्रिंट, और हम लिखेंगे z और ब्रैकेट में हम लिखेंगे, हाँ इसको थोड़ा सा गड़बड़ हमसे हो गई है, इसको लिखने का तरीका आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। प्रिंट के बाद हम लिखेंगे फंक्शन का नाम ऐड लिखेंगे हम, अभी हमें z की ज़रूरत नहीं है, ऐड और ब्रैकेट में हम x कॉमा वाई लिखेंगे। देखिए ये पूरा फॉर्मेट आ गया है, add a as integer b as integer, जबकि हमने यहाँ पे एक्स वाई लिखा है, पर ये कह रहा है कि ऐड में तो आपके ए और बी हैं, आप यहाँ पे एक्स वाई ले रहे हैं। तो लेकिन मैंने आपको बताया कि वो फॉर्मल आर्ग्यूमेंट है और ये एक्चुअल आर्ग्यूमेंट है। तो अभी हम देखते हैं, देखिए इसमें हमें एरर देता है या नहीं देता है, इससे हमें एक नई चीज़ सीखने को मिलेगी। ये अब प्रिंट का हो गया, अब आप इसको रन करवाएं।
देखिए ये रन हो गया है, लेकिन देखिए रन करते ही हमने जब कमांड वन पे क्लिक किया तो हमें इसने एक एरर दी। क्या कहा है देखें ध्यान से, कंपाइल एरर है ये। हमारी एरर्स भी तीन प्रकार की होती हैं। अभी आप यहाँ देखिए एक एरर कंपाइल एरर है, ये कंपाइल टाइम एरर। तो इसमें हमने क्या किया है, by ref argument type mismatch. ये कुछ कह रहा है कि बाई रेफ आर्ग्यूमेंट जो है, आर्ग्यूमेंट कौन से होते हैं, जब हम ब्रैकेट में वेरिएबल लिखते हैं फंक्शन के, वो आर्ग्यूमेंट कहलाते हैं। तो ये कह रहा है आर्ग्यूमेंट टाइप मिसमैच है। ओके करते हैं, हम देखते हैं क्या गड़बड़ हो सकती है। तो देखिए जैसे मैंने बताया कि फॉर्मल और एक्चुअल आर्ग्यूमेंट है, इसी प्रकार से दो प्रकार से हम इसको कॉल करते हैं। ये जो लाइन आप देख रहे हैं ना, ये लाइन आप फंक्शन को कॉल कर रहे हैं। कौन से फंक्शन को, जिसको आपने यहाँ बनाया है। इसी तरीके से आप पूरी फंक्शन ही फंक्शन बना के रख सकते हैं। सी प्लस प्लस सी में आप हेडर फाइल बना के रख सकते हैं और इसी प्रकार जावा में भी आप बना के रख सकते हैं। और फिर यहाँ लिखने की ज़रूरत नहीं होती, सीधे कॉल कर सकते हैं इस, इस तरीके से। तो हमसे क्या गड़बड़ हुई है कि ये जो फंक्शन जहाँ पे बनाया गया है इसको भी दो तरीके से डिक्लेयर किया जा सकता है फंक्शन के वेरिएबल्स को, यानी फंक्शन के आर्ग्यूमेंट्स को। एक होता है बाई वैल्यू और एक होता है बाई रेफरेंस। रेफरेंस मीन्स होता है पते द्वारा। पते का मतलब है कि मेमोरी में अगर इसका पता यहाँ ये है तो आप इसको यहाँ से ही लेके जाएं। तो बाई डिफ़ॉल्ट ये रेफरेंस को ले रहा है और रेफरेंस की वजह से उसका पता हमने एक्स वाई अलग जगह पे बनाए हुए हैं और ए बी उसकी मेमोरी में अलग डब्बों में, बॉक्सेस में लिखे हुए हैं, तो वो कंफ्यूज हो गया। इसलिए उसने अपने को एरर दी कि आपके ये बाई रेफ हो रहा है तो ये टाइप मिसमैच हो रही है, आप इसको या तो बाई रेफ है तो उस तरीके से कॉल करें, नहीं तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करें। तो आओ देखो हम इसको क्या चेंज करते हैं। दो तरीके की कॉलिंग हो गई, बाई रेफ और by val. Val means value, यानी रेफरेंस द्वारा कॉल करना या वैल्यू द्वारा कॉल करना। तो हम वैल्यू द्वारा कॉल करेंगे, इसलिए हम डिफाइन में थोड़ा सा चेंज कर देंगे। तो देखते हैं हम कैसे करते हैं। हम आ जाएंगे हमारे डिक्लेरेशन एरिया में। देखिए आप बाई वेल शब्द का प्रयोग किया हमने, जहाँ डिक्लेयर किया उसके जस्ट पहले बाई वेल, बिल्कुल a by val a as integer और by val b as integer. और अब रन कराते हैं हम इस फंक्शन को। देखिए हाँ रन कराएंगे, ये देखिए रन हो गया है, रिजल्ट आ गया है आपका टेन प्लस फाइव मीन्स फिफ्टीन आ गया है आपके सामने। और ये हमारा प्रोग्राम हो गया है। इसमें हम थोड़ा सा चेंज भी करके देख सकते हैं, यानी ये फंक्शन बन गया है। अब आप इस फंक्शन को आपको कहीं और भी ज़रूरत पड़े तो आप कॉल कर सकते हैं, आपको इतना सारा लिखने की ज़रूरत नहीं होगी। आपको सीधा आपके वेरिएबल की वैल्यू डिक्लेयर करनी होगी, वेरिएबल डिक्लेयर करके वैल्यू डालनी होगी और आप सीधा उसमें काम कर सकते हैं। तो आ, हम देखते हैं इसमें क्या चेंज करते हैं हम।
हम इसको थोड़ा सा चेंज करके भी लिख सकते हैं। क्लोज करें और अब हम इसमें देखते हैं, हमने print add x comma y किया है। हम यहाँ पे जेड हमने एक लिया था तो इसको जेड को भी यूज़ में लेके देखते हैं कैसे लेते हैं। तो देखिए हाँ यहाँ पे करेंगे जेड बराबर जेड बराबर और add A double D bracket में लिखेंगे एक्स कॉमा वाई, जैसा हमने प्रिंट में लिखा है उसकी जगह हम इसको यहाँ पे लिख दें, ब्रैकेट क्लोज, और ये नीचे वाली जो पंक्ति है इसमें ऐड की जगह हम केवल यहाँ पे z लिख दें, तो ये हमारा z का यूज़ हो गया। और अब आप रन करा के देख सकते हैं इसको, तो भी ये हमारा काम कर रहा है, ये देख सकते हैं आप, हो गया। फिर हम इसमें थोड़ा सा चेंज करते हैं। ये अभी हमारा स्टैटिक इनिशियलाइजेशन है। आप बार बार मैं जो वाक्य बोल रही हूँ उनको रिपीट करेंगे तो आपको ये अच्छे से याद हो जाएंगे और समझ में आने लगेगा। ये स्टैटिक इनिशियलाइजेशन है जिसे हम असाइनमेंट ऑपरेटर द्वारा करते हैं, यानी बराबर, इक्वल टू, लेकिन ये इक्वल टू नहीं कहलाता है, यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर कहलाता है। तो हम इसको स्टैटिक इनिशियलाइजेशन की जगह डायनेमिक इनिशियलाइजेशन से करते हैं ताकि रन टाइम पे हमसे वैल्यू पूछेगा, हम डालेंगे और वो उसको काम करेगा। तो आइए इसमें के लिए हम क्या चेंज करते हैं, इसके लिए हम एक इनपुट बॉक्स फंक्शन का प्रयोग करेंगे। तो आइए देखते हैं कैसे करते हैं। चलिए हम प्रोग्राम में एक्स और वाई की जो हमने डिक्लेयर किया है उसको हटा देते हैं, उसकी जगह हम दूसरी तरीके से लिखेंगे। ऊपर चलें, एक्स और वाई, एक्स बराबर वाई बराबर को हटा दें और इसमें हम लिखेंगे एक्स बराबर इनपुट बॉक्स और ब्रैकेट शुरू करें। देखिए इससे एक डायलॉग बॉक्स बनेगा जो इनपुट बॉक्स होगा जिसमें वैल्यू डाली जाती है, और उसका ये पूरा फॉर्मेट है कि इसमें से हम इन चीज़ों को प्रयोग में ले सकते हैं, लेकिन अभी हम शॉर्ट में समझ रहे हैं इसलिए हम इतना ज़्यादा नहीं करके हम सीधा अपना काम को करते हैं। तो हमें वैल्यू डालनी है तो एंटर फर्स्ट नंबर लिख दें हम डबल कोट में, यानी हम यहाँ पे स्ट्रिंग लिख रहे हैं ऐसी एज इट इज़ कि enter first number comma double quote close करेंगे कॉमा और वेरिएबल का नाम लिखेंगे, और यहाँ वेरिएबल का नाम लिखेंगे जिसमें हमें वैल्यू डालनी है, तो वो हमारा एक्स ही है तो हम एक्स लिख दें और ब्रैकेट क्लोज कर दें। ये इसी प्रकार से हम वाई की वैल्यू डाल दें, वाई बराबर input box enter second number spelling mistake हो जाती है इस पर इग्नोर करें, डबल कोट में लिखेंगे हम enter second number S E C O N D double quote close, comma लगा के हम वाई, ब्रैकेट क्लोज, ब्रैकेट बंद करना रह गया इसलिए एरर दे दिए, ब्रैकेट क्लोज करेंगे हम और ये हमारा बन गया है। अब ये हमसे पूछेगा रन टाइम पे, रन करा के देखते हैं हम इसको। ये हुआ हमारा डायनेमिक इनिशियलाइजेशन, रन टाइम पे हम वैल्यू डाल रहे हैं। रन कराएँ, देखिए अब कमांड वन पे हम क्लिक कर रहे हैं तो देखिए फर्स्ट नंबर डालना है हमें, जो भी नंबर हमें डालना है फिफ्टी और सेकंड नंबर सिक्सटी डाल देते हैं हम। तो देखिए क्या हो गया है वन हंड्रेड एंड टेन और इसीलिए भी भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है। देख सकते हैं आप जिस पे भी हम क्लिक करें, अगर हमने दस बटन कमांड बटन बना रखे हैं तो जिस कमांड बटन पे हम क्लिक करेंगे वो ही पहले एक्टिवेट होगा, यानी ऑब्जेक्ट बेस्ड हो गई है। तो ये हमने देख लिया हमारे फंक्शन में हमने डायनेमिक इनिशियलाइजेशन करा के, और इसमें एक थोड़ा सा चेंज करके हम और देखते हैं। क्लिक करें, हम इस चीज़ को जो हमने एक्स और वाई जो हमने लिया है इसको भी हम हमारे फंक्शन के अंदर ही डिफाइन करके देखते हैं ताकि हमें हमेशा नहीं डालना पड़े और ये खुद ही अपने आप इस काम को कर ले। तो यहाँ से हम इसको कट कर दें और इसको फंक्शन जहाँ हमने डिक्लेयर किया है वहाँ पे डाल दें, बिल्कुल इस तरीके से। तो हमारा यहाँ एक्स वाई की जगह हमें क्या लेना होगा, ए और बी, क्योंकि हमने यहाँ पे ए और बी ले रखे हैं। और हाँ सभी जगह हम ए और बी कर दें एक्स वाई की जगह, ध्यान से देख के। ये हो चुका है आपका। अब नीचे हमें, हमने हटा ही दिया है, हमें उसकी ज़रूरत ही नहीं है। और अब देखेंगे आप, हमें नीचे एक्स और वाई को भी लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा काम तो हो गया है। तो हम डिम में से एक्स वाई और जेड हटा दें, केवल जेड को रहने देंगे क्योंकि जेड में हम स्टोर करा रहे हैं, और हम चाहें तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं। रन कराते हैं हम इसको, देखिए फर्स्ट नंबर डालेंगे, देखिए इसने ऐड करके दिखा दिया है। तो देखा आपने, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं लिखना पड़ा, एक बार फंक्शन बना हुआ है तो बस उसके अंदर आपको, आपने सीधा कॉल किया, हमने कहा जेड बराबर और ऐड हो जाए। हम इसको सीधा प्रिंट से भी कर सकते थे तब भी हमारा काम हो सकता था। हम जेड भी नहीं लेके अगर प्रिंट करेंगे तब भी हमारा काम हो जाएगा। देखिए कैसे देखते हैं हम, आ, हम जेड को भी हटा देते हैं यहाँ से बिल्कुल, और हम जेड इक्वल टू भी हटा दें क्योंकि हमने जेड लिया ही नहीं है। तो एक मिनट, हाँ हम जेड को भी, प्रिंट जेड को हटा दें, जेड लाइन जेड को, और इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, ऐड और ब्रैकेट में हाँ ए कॉमा बी लिख दें हम, या एक्स वाई, हाँ देखिए ये हो गया हमारा रिजल्ट, रन हो रहा है बाकायदा, बिल्कुल सही चल रहा है। लेकिन हमें ए और बी से इसलिए चल गया क्योंकि हमें ए और बी वेरिएबल याद थे तो हमने ए और बी नाम लिख दिया। लेकिन वहाँ पे अगर हमारे, हमें नहीं पता ए और बी हैं तो हम यहाँ एक्स वाई लिख के देखते हैं कि चलता है क्या। तो देखिए हम एक्स वाई लिख के देखते हैं, यानी ये तो हम एक्चुअल और वेरिएबल ले रहे हैं। देखिए आपका प्रोग्राम चल गया। इसका मतलब अब आप फंक्शन बनाना सीख चुके हैं। और देखिए अब आप इस चीज़ से इसको क्लोज करें और इस पर ध्यान से देखें कि इस चीज़ से आपको क्या बात समझ में आ रही है कि यहाँ पे आपने एक्स वाई लिए हैं और जबकि यहाँ हमने जब लिखा था ए और बी लिए थे, तो इसका मतलब ये तो है हमारे फॉर्मलिटी वाले वेरिएबल। और जब ये यहाँ वेरिएबल फंक्शन के ब्रैकेट के साथ जब वेरिएबल लिखे जाते हैं तो वेरिएबल नहीं कहला के आर्ग्यूमेंट्स कहलाते हैं। तो ये हमारे जो है फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स हैं और हमने यहाँ पे ए और बी लिए थे, जबकि यहाँ पे हम एक्स और वाई करा रहे हैं, यानी कुछ भी करा सकते हैं। तो ये हमारे हो गए हैं एक्चुअल आर्ग्यूमेंट और इनको हमें डिक्लेयर करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, हमें कुछ भी नहीं करना पड़ा क्योंकि हमने उसके लिए सारा काम यहाँ पे करके छोड़ दिया। यानी कि जिन चीज़ों को हमें बार-बार करने की ज़रूरत पड़ती है एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट के समूह को हमें अलग-अलग प्रोग्राम में, अगर एक ही जगह पे बार-बार करना है तो फॉर लूप से काम कर सकते हैं आप, लेकिन अलग-अलग प्रोग्राम में कहीं भी मुझे उसको ज़रूरत पड़ती है कॉल करने की तो मैं उसको एक नाम दे के और इस तरीके से पूरी प्रक्रिया लिख के हम उसको एक अलग जगह पे डिक्लेयर डिफाइन करके छोड़ सकते हैं और जब भी ज़रूरत होती है हम उसको कॉल कर लेते हैं इसी प्रकार से। तो ये आपने देख लिया इसमें फंक्शन कैसे बनते हैं, फंक्शन का यूज़ क्या होता है और फंक्शन को कॉल कैसे किया जाता है। और फंक्शन जो है हमारे दो तरीके से लिखे जाते हैं, कॉल बाय कॉल किए जाते हैं, कॉल बाय वैल्यू और call by ref sorry call by value और कॉल बाय रेफरेंस। दो तरीके से तो हम इसको कॉल करते हैं, उसके लिए ऊपर बाय वैल्यू शब्द का प्रयोग करना होता है और बाय डिफ़ॉल्ट यानी अगर हम बाय वैल्यू नहीं लगा रहे हैं तो फिर हमें वेरिएबल जो है सेम रखने होते हैं और वो हमारा कॉल बाय रेफरेंस हो जाता है। तो इसलिए हमें बाय वैल्यू द्वारा कॉल करना चाहिए, ये हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन हमें जब बनाने हैं तब ये करना होता है। तो ये तो हुई कॉलिंग दो प्रकार की है फंक्शन की, और फंक्शन के आर्ग्यूमेंट्स दो प्रकार के होते हैं, एक तो हमारे फॉर्मल और एक हमारे एक्चुअल। तो ये हमने बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर सीखी। इसके साथ में आप स्टैटिक और डायनेमिक इनिशियलाइजेशन भी सीख रहे हैं, असाइनमेंट ऑपरेटर को भी देख रहे हैं और मैथमेटिकल ऑपरेटर्स को भी देख रहे हैं। और बहुत कुछ मैं आपको बताने जाने वाली हूँ हमारी नेक्स्ट वीडियोज़ में। और यदि आपके लिए मेरा चैनल, मेरी वीडियोस, मेरी इन्फॉर्मेशंस उपयोगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। कमेंट करके अगर आप लिखेंगे तो मैं, मुझे एनकरेजमेंट मिलेगा और मैं आपके लिए और वीडियोस बना के डालूँगी। तो देखते रहें मेरे वीडियोस को। Okay, bye.